Hey guys, subscribe and click on the bell icon to get more amazing content from IH&T. चतुर खरगोश और शेर की किसी घनेवन प्रदेश में एक बहुत बड़ा शेर रहता था, जो रोज शिकार पर निकलता और एक नहीं बलकि बहुत सारे जानवर का शिकार करता. जंगल के सारे जानवर डरने लगे कि अगर शेर इसी तरह शिकार करता रहा, तो एक दिन ऐसा आएगा कि जंगल में एक भी जानवर नहीं बचेगा. शेर को रोकना जरूरी था, उसके उपाय के लिए एक दिन जंगल के सारे जानवर इखटा हुए और इस प्रशन पर विचार करने लगे. अंत में उन्होंने तैय किया कि वे सब शेर के पास जाकर उनसे इस बारे में बात करेंगे. अब जानवरों का एक दल शेर के पास पहुँचा. जानवरों के दल को अपनी और आते देख शेर थोड़ा गबरा गया. और उसने गरच कर पूचा, क्या बात है? तुम सब यहां क्यों आ रहे हो? तो जानवरों के दल के नेता ने कहा, महराज हम आपके पास निवेदन करने आए हैं. आप राजा हैं और हम आपकी प्रजा. आप जिस तरह शिकार करते हो, बहुत से जानवर मार डालते हो. आप सब को खा भी नहीं पाते. इस तरह से तो जंगल के सारे जानवरों की संख्या कम हो जाएगी. प्रजा के बिना राजा भी कैसे रह सकता है? यदि हम सबी मर जाएंगे तो आप भी तो राजा नहीं रहोगे. आप हमारे राजा बने रहें और हमारी विंती स्विकार करें कि हम रोज आप तक एक जानवर भेज देंगे. इस तरह राजा और प्रजा दोनों ही चैन की सास रह सकते हैं. शेर को लगा जानवर की बात में सच्चा ही है और बोला अच्छी बात है मैं तुम्हारा सुझाओ मान लेता हूं लेकिन याद रखना. अगर किसी भी दिन तुमने मेरे खाने के लिए पूरा भोजन नहीं बेजा तो मैं भी जानवर चाहूंगा मार बिचारे जानवर उन्होंने शेर की शर्त मान ली और अपने अपने घर चले गए. उस दिन से हर रोज शेर के पास खाने के लिए एक जानवर भेज दिया जाने लगा. अब एक दिन एक खरगोश की बारी भी आ गई. शेर के भोजन के लिए एक नन्हे से खरगोश को चुन गया वह जितना छोटा था उतना ही चालाग भी था उसने सोचा पिकार में ही शेर की हाथों मरना मुर्खता है अपनी जान बचाने का कोई न कोई उपाय तो अवश्य ढूड़ना ही पड़ेगा उसे एक ऐसी तरकीब सुजी जिससे खरगोश ही नहीं बल्कि सभी जानवरों की मुसिबत का चुटकारा हो जाएगा अब खरगोश बड़े आराम से दीरे दीरे खेलते कुटते हुए शेर की घर पहुँचा वो पहुँचा तब तक देर भी हो चुकी थी भूख के मारे शेर का बुरा हाल था उस पर उसने देखा कि उसकी भूजन के लिए एक छोटा सा खरगोश है वो और बौखला उठा और जोड से गरज कर बोला किसने तुम्हें भेजा है एक तो पिद्दी जैसे हो और इतनी देर से आ रहे हो जिन बेवकूफों ने तुम्हें मेरे पास भेजा है मैं उन सब को ठीक करूँगा एक-एक का काम तमाम न किया तो मेरा नाम भी शेर नहीं नन्हा खरगोश आदर से जमीन तक जुक कर बोला महराज अगर आप कृपा करके मेरी पाद सुन ले तो मुझे या और किसी जानवर को दोश नहीं देंगे वे तो जानते ही थे कि एक छोटा सा खरगोश आपके बोजन के लिए पूरा नहीं पड़ेगा इसलिए उन्होंने छे खरगोश बेजे थे लेकिन रास्ते में हमें एक और शेर मिल गया और उसने पाँच खरगोश को खा लिया इतना सुनते ही शेर हाड कर बोला क्या क्या कहा दूशरा शेर कौन है वो तुमने उसे कहा देखा खरगोश बोला महराज वो बहुत बड़ा शेर है जम इनकी अंदर किला बना कर रहता है और वो यहीं भी कहता है कि इस जंगल का असली राजा वो है आप नहीं उसने तो आपको मुर्ख कहा और कहा कि उस मुर्ख चोर को मेरे सामने हाजिर करो मैं उसको बताऊंगा कि असली राजा कौन है खरगोश की बात सुनकर शेर को बड़ा गुसा आया और वो बार बार करजने लगा शेर बोला मुझे उस दूसरे शेर के पास ले चलो जब तक मैं उसे जान से ना मार डालू मुझे चैन नहीं आएगा अब चतुर खरगोश शेर को जंगल में बने एक कुवे के पास ले गया और कहा कि वह शेर इसमें रहता है शेर ने कुवे की अंदर जाका और उसे अपनी ही परचाई दिखाई दी परचाई देखते ही शेर जोर से दहाडता हुआ दुश्मन को तुरंधी मार डालने के लिए अंदर कूद गया पूवे में कूदने से शेर का अंत हुआ इस तरब चतुराई से शेर से चुट्टी पाकर ननहा खरगोश घर लोटा और शेर के मरने की खबर सबको सुनाई सब चानवर बड़े खुश हुए और खरगोश की जैजे कार करने लगे पंच दंद्रक की ये स्टोरी हमें सिखाती है कि घोर संकर की परिस्तित्यों में भी हमें सूजबूज और चतुराई से काम लेना चाहिए जिससे हम भयांकर संकर से उबर सकते हैं और बड़े से बड़े शक्ति साली सत्रु को भी पराजित कर सकते हैं मुझे ये काहानी बहुत अच्छी लगी आपको ये स्टोरी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताईएगा हमें लाइक और सबस्क्राइब जरूर कीजिएगा मिलते हैं एक और नए एपिसोड में तब तक स्लिप बेल, लिव बैटर